हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा में सनुन कुमार आप लोग देखरी हैं इंडिन जुगार टेग दोस्तों यहाँ पर जियो यूजर्स के लिए बहुत इबड़ी निउस निकल कर आ रही है और ये news निकल कर आये try की तरफ से तो क्या है ये news सारी details आज के इस दोड़े में आप लोगों को मिलने वाली है तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन दोस्तों उससे पहले जो red color का subscribe बटन आपको दिखाई दे रहा है इस पर click कीजिए साइड में जो bell icon आ रहा है इस पर click कीजिए और उसके बाद like बटन पर जरूर से click कीजिए तो दोस्तों जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि Jio users के लिए काफी बड़ी news यहाँ पर निकल कर आ रही है आप लोगों को पता हुगा Jio को अपनी services launch किये हुए इंडिया में करीबन दो साल हो चुके हैं और उससे पहले इंडिया में जो data plans थे या calling plans थे वह काफी महगे थे आपको करीबन 1GB data के लिए जो है 200 या 300 रुपए पे करने पड़े थे और उसमें सिर्फ आपको data मिलते था अल्लिमिट वोइस कॉलिंग्स भी वहाँ पर आपको नहीं मिलती थी तब से जियो को काफी ज़दा यहाँ पर पॉबलरेटी मिलते रही है उनके plans के कारण क्योंकि उनके काफी सस्ते plans और तो एक मात्र ऐसा ओपरेटर बनाए इंडिया का जिसने जो है सेप्टेंबर 2018 में नए सबस्राइबर एड़ किये हैं बाकी एटल, आइडिया, वोड़ाफोन इन सभी को छोड़कर उनके सबस्राइबर जो है जा रहे हैं किस तरफ जा रहे हैं या तो वो BSN की तरफ जा रह सबस्राइबर आपने खोई हैं यानि कि इतने लोग जो है एडिल को छोड़का सेप्टेंबर में चले गए दूसरे नमबर पर हम बात करते हैं यहाँ पर वोड़ाफोन की तो वोड़ाफोन को करीबन यहाँ पर छोड़के गए हैं 2.6 मिलियन सबस्राइबर बात करते हैं आइडा की तो आइडा को सबसे जादा subscriber यहां पर छोड कर गए हैं करीब न चार मिलिएं सबस्राइबर आइडा को चोड कर चले गए हैं अब हम यहाँ पर बात करते हैं Reliance Jio की तो Reliance Jio के बारे में बताया गया है कि Reliance Jio ने September 2018 में 13 मिलियन सब्स्राइबर यहाँ पर अड़ किये हैं यानि कि इतने लोग नए Jio के साथ में जुड़े हैं यानि कि Atle, Idea, Vodafone को जितने लोग छोड़ कर गए हैं उससे ज्यादा सब्स्राइबर यहाँ पर Jio ने जो है एड़ किये हैं September 2018 में तो इसका मतलब फिलाल Jio को इंडिया में काफी ज्यादा लोग पसंद कर रहे हैं बात करते हैं यहाँ पर मार्किट शेयर की तो पहले नमबर पर आता है तो दोस्तों यहां पर इटल आईडिया वोड़ाफोन को यूजर सोड़ कर जा रहे है और जियो यहां पर नए सब्स्राइबर अड़ करता जा रहा है वैसे आप लोगों को पता होगा अभी एडल आइडिया वोड़ाफोन की तरफ से एक मिनिमम रिचार्ज वाला यहाँ पर नया पोलिशी भी आ है जिसके तैट आपकी जो इंकमिंग कॉल्स है वो 30 दिनों के बाद में बंद कर दी जाती है और 45 दिनों के बाद में आपकी आउटकोइंग कॉल्स भी बंद कर दी जाती है तो इसको लेकर भी काफी ज़्यादा लोग जो है यहाँ पर एटिल आइडिया वोड़ाफोन को छोड़ रहे हैं फिलाल के लिए तो लेकिन सेप्टेंबर 2018 में ऐसा नहीं था लेकिन फिलाल अब काफी ज़्यादा लोग जो है इनको छोड़ने वाले हैं और काफी ज़्या एक मात्र ऐसा ओपरेटर बना है सेप्टेमबर 2018 में जिसने नए सब्स्राइबर एड़ किया है सो फेंट्स आसा करते हूं आज का वीडियो अपलोगों को पसंद आगा तो इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें चैनल को सब्स्राइब करें वीडियो को लाइक करें जन्वा दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए